चैनल। ये vacancy airport authority of India की तरफ से ये वैकेंसी आई है। ये वैकेंसी अप्रेंटिसशिप की है, जो Diploma और Degree यानी बीटेक किए हैं तो वो अप्लाई कर सकते हैं। इसकी कितना वैकेंसी आई है, कौन कौन ब्रांच में आई है वैकेंसी और कब तक डेट है और इसमें कितना फीस लग रहा है, इसका पूरा डिटेल जानकारी लेंगे हम लोग। उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आने वाला गवर्नमेंट और प्राइवेट नोटिफिकेशन इस वीडियो या इस चैनल के माध्यम से आप लोग को हमेशा मिलेगा। तो चलिए, और लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए हम लोग नोटिफिकेशन को देखते हैं। नोटिफिकेशन में यहाँ पर दिया गया है, आप देख सकते हैं फर्स्ट पोस्ट है जो ये आपका Civil Graduate यानी बीटेक के लिए है, ठीक है। तो Degree अगर है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं Civil इंजीनियर से। तो यहाँ पर आप Graduate में 16 पोस्ट है जो वन ईयर का ट्रेनिंग रहेगा, ड्यूरेशन आप देख सकते हैं। स्टाइपनी आप लोग का पंद्रह हज़ार आप लोग का दिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर एक देख सकते हैं लोकेशन कहाँ आप लोग का जॉब का लोकेशन रहेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा बजाबते बरेली दिया है, गोरखपुर सब दिया हुआ है। तो आप लोग उसके हिसाब से आप लोग भर सकते हैं जहाँ आप लोग का सहूलियत हो। अब आता है सेकंड में Civil Diploma जो किए हैं Civil इंजीनियर से, वो भी भर सकते हैं। उनका चौदह पोस्ट है जिसमें से वन ईयर का ड्यूरेशन आएगा, पंद्रह हज़ार आप लोग का पेमेंट रहेगा, ठीक है। अब आता है तीसरा में Electrical Graduate. अगर Electrical से आप लोग बीटेक किए हैं तो आप लोग का सोलह पोस्ट है, वन ईयर का ड्यूरेशन ट्रेनिंग रहेगा, सेम आप लोग का पेमेंट है। आपका Electrical में Diploma किए हैं तो सोलह पोस्ट है और वन ईयर का ड्यूरेशन रहेगा, पंद्रह हज़ार आप लोग का पेमेंट मिलेगा। Electronics Graduate और Electronics Diploma के लिए अलग अलग है। जैसे Graduate में आप लोग का अड़तीस पोस्ट है, ज़्यादा पोस्ट है, और ड्यूरेशन के लिए वन ईयर के लिए है ड्यूरेशन मतलब ट्रेनिंग के लिए, और आपका Diploma के लिए आप लोग का चौबीस है पोस्ट, इसमें वन ईयर का रहेगा आप लोग का ड्यूरेशन। अब सेकंड में आते हैं हम लोग Computer Science Information Technology Graduate से अगर किए हैं, आठ पोस्ट है जिसमें से वन ईयर का ड्यूरेशन रहेगा। टेक्निकल डिपार्टमेंट Diploma, देखिए यहाँ पर एक बात यहाँ पर लिखा गया है, अगर Diploma से अगर किए हैं ब्रांच से जैसे Civil, Electrical, Electronics, तो आप लोग बारह हज़ार मिलेगा और Graduate वाला का पंद्रह हज़ार रुपया दिया जाएगा। क्लियर यहाँ पर कर दिया गया है। बाकी यहाँ Computer Science Information Technology Diploma से किए हैं तो सेवन पोस्ट है, वन ईयर का आप लोग का ट्रेनिंग रहेगा। Automobile Graduate से किए हैं तो वन ईयर का ट्रेनिंग रहेगा, सिक्स पोस्ट है आप लोग का। फिर आता है Automobile Diploma से किए हैं तो चार पोस्ट है, वन ईयर का Diploma का आप लोग का ट्रेनिंग रहेगा। अब आता है यहाँ पर Graduate पे, ये सब आप लोग देख लीजिए, जो ब्रांच में आप लोग आते हैं उस ब्रांच के हिसाब से आप लोग भर सकते हैं। इसमें कोई भी फीस नहीं लग रहा है, तो आप लोग ज़रूर से भरिएगा। अगर आप लोग नया बैच से निकले हैं तो आप लोग भरिएगा। हम बताते हैं कौन वाले अप्लाई कर सकते हैं, ठीक ना, ये भी आप लोग को मालूमात हो जाएगा। देखिए यहाँ लास्ट डेट आप लोग का जनवरी ही को ही ख़त्म होने वाला है, चौबीस एक दो हज़ार इक्कीस को आप लोग का लास्ट डेट है, तो आप लोग आराम से देख सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात किया जाए तो यहाँ पर लिख दिया गया है, तो आप लोग देख सकते हैं।
Candidate should be process with the full time regular year, ठीक ना, Degree होना चाहिए या आप लोग का थ्री ईयर Diploma होना चाहिए, ठीक है, ए आई सी टी सी या जी आई जी ओ आई से। कंडीशन यहाँ पर दिया गया है तो आप लोग देख सकते हैं, इसको रीड कर सकते हैं। इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे तो आप लोग जाके आप इसको रीड भी कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में हम अप्लाई करने का भी लिंक दे देंगे, वहाँ से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। अब आता है mode of selection. Selection process कैसे होगा, देखिए यहाँ पर जो भी आप लोग का मेरिट पर ही आप लोग का एग्जाम नहीं होगा, कोई भी मेरिट पर ही मार्क रहेगा, उस पर आप लोग का कटअप रहेगा। उसके बाद आप लोग का इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू को उन्हीं लोग को बुलाया जाएगा जो शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा मार्क्स पर। तो आप लोग का अगर अच्छा मार्क है तो आप लोग का शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। Diploma और बीटेक दोनों के लिए सेम रूल है। और उसके बाद इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बाद आप लोग का वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट होगा, उसके बाद मेडिकल सर्टिफिकेट का आप लोग का यानी मेडिकल चेकअप भी होगा फिटनेस का। तो ये सब आप लोग का रिक्वायरमेंट मांगा गया है। बाकी आप लोग यहाँ देख सकते हैं <clears throat> Age Limit का बात किया जाए छब्बीस ईयर्स वाले एक एक सात दो हज़ार बीस तक वाले भर सकते हैं। बाकी आप लोग देख सकते हैं Diploma कैंडिडेट कैंडिडेट पासिंग, देखिए Diploma और Degree की है आफ्टर 2018 ओनली और अप्लाई कर सकते हैं। ये आप लोग देख लीजिएगा ध्यान से। ला आप लोग लास्ट डेट का हम बात कर चुके हैं चौबीस एक दो हज़ार इक्कीस यानी जनवरी को आप लोग का लास्ट डेट है। बाकी यहाँ पर अगर एम एच आर डी पर आप लोग नहीं किए हैं रजिस्ट्रेशन तो कर लीजिएगा, वहाँ से आप लोग अप्लाई भी करने का लिंक भी दे देंगे हम, वहाँ से आप लोग कर लीजिएगा। उसके बाद इसमें ज़्यादा कुछ दिया गया नहीं है। बाकी अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, इसका लिंक हम दे देंगे, डायरेक्ट आप लोग वहाँ से आप लोग कर सकते हैं कॉन्टेक्ट। अब बाकी यहाँ पर एक ईमेल भी दिया गया है स्टूडेंट के लिए, तो आप लोग कोई भी प्रॉब्लम होता तो आप लोग यहाँ पर डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं या ईमेल के थ्रू भी बात कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम होता है तो पोर्टल में, ठीक है। तो कोई भी इंक्वायरी अगर चाहते हैं तो इस नंबर का आप लोग उपयोग कीजिए। नंबर दिया जाता है आप ही लोग के लिए, बट आप लोग कॉल नहीं कर पाते हैं क्योंकि आप लोग को पता नहीं होता है। देखिए कॉल कीजिएगा तभी आप लोग को वहाँ से कुछ बताया जाएगा। और ये कॉल सिर्फ आप लोग के लिए ही उपलब्ध होता है, तो आप लोग इस नंबर से कॉल कर सकते हैं। कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम या कोई भी आप लोग को फॉर्म में दिक्कत आता है या कैसे भरना है या एम एच आर डी में भरना है पहले कि आप लोग का पहले रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ये तो आप लोग कॉल से बात कर सकते हैं। ऐसे हम बता देते हैं आपको, एम एच आर डी में अगर रजिस्ट्रेशन पहले से किए हुए हैं तो कोई बात नहीं, डायरेक्ट आप लोग का ऑनलाइन खाली आप फॉर्म भरना होगा। एम एच आर डी में अगर आप लोग फॉर्म को अप्लाई नहीं किए हैं तो पहले अप्लाई कीजिए, उसके बाद आप लोग का एयरपोर्ट अथॉरिटी में रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है। बाकी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या आप लोग का बोला गया है। बाकी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक फार्म में जो आप पीडीएफ डाउनलोड भी कीजिएगा तो यहाँ पर बताया गया है कैसे आप लोग फार्म भर सकते हैं, तो इसको भी आप लोग हो सकता है तो रीड कर सकते हैं। ये फ्रेश के लिए है जो आप लोग नहीं किए हैं, ठीक है ना, और जो लोग किए हैं उनके लिए नहीं है, वो डायरेक्ट अपला अप्लाई कर सकते हैं। बाकी इतना ही था, और कोई भी पत, कोई भी नोटिफिकेशन गवर्नमेंट या प्राइवेट का आता है तो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलेगा। Thank you for watching.